नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में पिछले 48 घंटे से ज्यादा समय से जारी मुठभेड़ के बीच सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। आज सुरक्षा बलों ने जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में लश्कर ए तैयबा के एक खतरनाक आतंकी मॉड्यूल का पर्दाफाश किया है। आज बारामूला पुलिस और सेना के आठवीं राष्ट्रीय राइफल्स ने संयुक्त अभियान चलाया और इसी अभियान के दौरान सीमांत इलाके उड़ी से दो जिंदा आतंकवादियों को गिरफ्तार किया। भारत के इतिहास में सबसे बड़े डिफेंस प्रोजेक्ट्स में से एक को आज मंजूरी मिल गई है। देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के नेतृत्व में रक्षा अधिग्रहण परिषद ने आज भारत में डिफेंस के मेगा प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी है। इस मेगा डिफेंस प्रोजेक्ट में ग्यारह हजार करोड़ रुपए का खर्च आएगा। इस प्रोजेक्ट के तहत रूस के बारह सुखोई तीस एम के आई फाइटर जेट्स को भारत में ही बनाया जाएगा। सुखोई सीरीज के इन लड़ाकू विमानों का भारत में निर्माण हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड करेगा। छत्तीसगढ़ की उद्योग नगरी भिलाई का सौरभ चंद्रकार भव्य शादी और ग्रैंड पार्टी देने के लिए स्टील किंग लक्ष्मी मित्तल और भारत के सबसे अमीर बिजनेसमैन मुकेश अंबानी की सूची में शामिल हो गया है। उसने शादी के लिए 120 करोड़ रुपए में वेडिंग प्लानर हायर किया था। उसे 42 करोड़ रुपए कैश दिए थे। उसने मेहमानों को लाने और वापस छोड़ने के लिए चार्टर प्लेन की भी व्यवस्था की थी। इस शादी में फिल्म जगत से भी कई मशहूर लोग पहुंचे थे। ऐसा अनुमान है कि इस शादी में 200 करोड़ रुपए पानी की तरह बहाए गए थे। हालांकि अब वह ईडी की जांच में आ चुका है। जांच एजेंसी 417 करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच कर चुकी है। केरल हाईकोर्ट ने एक मंदिर पर भगवा झंडे लगाने की अनुमति मांगने वाली याचिका को यह कहते हुए खारिज कर दिया कि मंदिरों का इस्तेमाल राजनीतिक वर्चस्व के लिए नहीं किया जा सकता है। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक अदालत ने कहा, मंदिर आध्यात्मिक सांत्वना और शांति के प्रतीक होते हैं। उनकी पवित्रता और श्रद्धा सर्वोपरि है। ऐसे पवित्र आध्यात्मिक आधारों को राजनीतिक चालबाजियों या एक आधिकारिकता के प्रयासों से काम नहीं किया जाना चाहिए। याचिकाकर्ताओं के कार्य और इरादे स्पष्ट रूप से मंदिर में बनाए रखे जाने वाले शांत और पवित्र वातावरण के विपरीत है। Bilkis bano सामूहिक बलात्कार मामले में ग्यारह दोषियों की सजा माफी और समय पूर्व रिहाई को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को कहा कि कुछ दोषी ऐसे हैं जिन्हें दूसरों के मुकाबले ज्यादा विशेषाधिकार प्राप्त है। इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार मामले को सुन रही जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस उज्जवल भुइयां की पीठ ने दोषियों में से एक की ओर से पेश वरिष्ठ वकील सिद्धार्थ लुथरा की दलीलें सुन रही थी। गैर सरकारी संगठनों के लिए विदेशी योगदान विनियमन अधिनियम लाइसेंस के नवीनीकरण की 30 सितंबर की समय सीमा से पहले सरकार ने ऐसे तीन संगठनों के लाइसेंस रद्द कर दिए हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अधिकारियों ने कहा कि सरकार ने save the children, Srinivas Maliha memorial theatre, craft museum और सेवा नाम के एनजीओ को एफसीआरए लाइसेंस कैंसिल कर दिया। ये संगठन उत्तर पूर्वी दिल्ली में पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन गतिविधियों में शामिल हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि ब्रिटेन स्थित एनजीओ सेव the children की भारत इकाई बाल रक्षा भारत का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है।
विपक्षी दलों के INDIA गठबंधन ने जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले में सैन्य कर्मियों की शहादत के बीच जी बीस सम्मेलन की सफलता को लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में हुए समारोह में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। ज्ञात हो कि बुधवार को दक्षिण कश्मीर के कोकरनाग में हुए आतंकी हमले में सेना की उन्नीस राष्ट्रीय राइफल्स के commanding officer colonel Manpreet Singh, Jammu Kashmir police के उपाधीक्षक डीएसपी हुमायूं मुजामिल भट्ट और उन्नीस राष्ट्रीय राइफल्स के मेजर आशीष झोंचक शहीद हो गए। भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने शुक्रवार को कहा कि वह कॉलेजियम प्रणाली की आलोचना को बहुत सकारात्मक और आशावादी परिप्रेक्ष्य में लेते हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोई आलोचना को निंदनीय रूप से देखता है तो संस्थान में बेहतर सुधार नहीं किया जा सकता। यह देखते हुए कि संवैधानिक अदालतों में न्यायाधीशों की नियुक्ति पर विचार करते समय तथ्यात्मक डेटा की कमी के लिए कॉलेजियम की आलोचना की जाती है। उन्होंने कहा कि नियुक्तियों को अधिक पारदर्शी एवं वस्तुनिष्ठ बनाने की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों द्वारा दिए जा रहे निर्णयों, रिपोर्ट करने योग्य निर्णयों और निर्णयों की गुणवत्ता पर डेटा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन 17 सितंबर को है। भाजपा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस के अवसर पर उनके जन्मदिन 17 सितंबर से लेकर महात्मा गांधी के जन्मदिन 2 अक्टूबर तक देश भर में सेवा पखवाड़ा आयोजित कर रही है। भाजपा के दिल्ली प्रदेश के नेताओं ने भी राजधानी दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिन मनाने की खास तैयारी की है। भाजपा के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए बताया कि दिल्ली भाजपा एक सेवा पखवाड़ा आयोजित करके प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिन मनाएगी। केंद्र सरकार ने शुक्रवार को ईडी के विशेष निदेशक राहुल नवीन को ईडी का कार्यवाहक निदेशक नियुक्त किया है। राहुल नवीन ईडी चीफ संजय कुमार मिश्रा की जगह लेंगे, जिनका कार्यकाल समाप्त हो गया है। आदेश में कहा गया है कि आईआरएस अधिकारी राहुल नवीन उन्नीस सौ तिरानवे बैच के अधिकारी हैं। राहुल नवीन ईडी मुख्यालय के मुख्य सतर्कता अधिकारी के रूप में कार्यरत हैं। अब उन्हें केंद्र सरकार ने बड़ी जिम्मेदारी देते हुए ईडी का कार्यवाहक निदेशक बनाया है। अब जब तक ईडी चीफ के तौर पर किसी अधिकारी की नियुक्ति नहीं हो जाती, राहुल नवीन इस पद की जिम्मेदारी संभालेंगे। वित्त मंत्रालय की ओर से बढ़ी हुई जीडीपी दिखाने की आलोचना को सिरे से खारिज कर दिया गया है। साथ ही कहा गया है कि आर्थिक विकास की गणना के लिए सरकार की ओर से काफी समय से लगातार अमल में लाई जा रही इनकम साइड अप्रोच का ही उपयोग किया गया है। इसके अलावा वित्त मंत्रालय की ओर से कहा गया है कि आलोचकों को अन्य डेटा जैसे PMI, bank credit card growth, बढ़ा हुआ पूंजीगत खर्च और खपत के पैटर्न को भी देखना चाहिए। वहां कहीं का पहली तिमाही का डेटा सामने आने के बाद कई अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने अपने जीडीपी अनुमान को संशोधित किया है। मौजूदा समय में हर कोई बीमारियों की चपेट में आ रहा है। दरअसल इस मौसम में बीमारियां और संक्रमण होना आम बात है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक Dengue एक फ्लू जैसी बीमारी है जो एडीज प्रजाति के मच्छरों से फैलती है। Dengue से संक्रमित ज्यादातर लोगों में कोई लक्षण नहीं होते हैं, लेकिन यह बुखार का कारण बन सकता है और दुर्लभ मामलों में गंभीर रूप ले सकता है, जिससे कई बार मौत तक हो जाती है। Dengue के आम लक्षणों में बुखार, सिरदर्द, शरीर में दर्द, मतली और दाने हैं। यूपी के इलाहाबाद हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में घोषित करने के लिए कानून बनाने का सुझाव दिया है। एक मामले की सुनवाई के दौरान जस्टिस शेखर कुमार यादव ने कहा कि यह दुखद है कि हिंदी को अब तक राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं मिला है। उन्होंने इस बात की मांग की कि देश की अन्य भाषाओं का भी सम्मान होना चाहिए, लेकिन सच्चाई यह है कि भारत में सबसे अधिक बोली, समझी और लिखी जाने वाली भाषा हिंदी है।
यूपी की इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मथुरा की छाता तहसील के शाहपुर गांव स्थित बांके बिहारी मंदिर के नाम दर्ज जमीन का राजस्व अभिलेखों समय समय पर इंदराज बदलने के आदेशों को रद्द कर दिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने तहसीलदार छाता को दो माह में मंदिर की जमीन बांके बिहारी मंदिर के नाम राजस्व अभिलेख में दर्ज करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने इससे पहले स्थिति स्पष्ट करने के लिए इससे जुड़े सभी रिकॉर्ड तलब किए थे। कोर्ट में हाजिर एसडीएम, तहसीलदार व लेखपाल तहसील छाता ने गलती मानी थी। आवेदन मिलने पर इंदराज बदलने की जानकारी दी थी। अब याचिका स्वीकार कर ली गई है और गलती दुरुस्त करने का आदेश दिया गया है। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने एबीपी न्यूज के साथ एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में ग्रीन एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट गाजीपुर में कूड़े के पहाड़ समेत कई मुद्दों पर बात की। उन्होंने कहा कि ग्रीन एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट में हम कूड़े का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके लिए अमेरिका की तकनीक पर काम किया जा रहा। अब हम अपने दिल्ली में सड़क बनाने में गाजीपुर के कूड़े के पहाड़ का कचरा इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे इस पहाड़ की ऊंचाई सात मीटर तक कम हुई है। इस तरह हमने अहमदाबाद में सड़क बनाने में पच्चीस से तीस टन कचरे का इस्तेमाल किया। ये कचरा अहमदाबाद की लैंडफिल साइट का ही था। केरल में निपाह वायरस को लेकर खतरे की घंटी बज गई है। यहां संक्रमण काफी खतरनाक होता जा रहा है। बढ़ते मामलों को देखते हुए कोझिकोड में सभी शैक्षणिक संस्थानों को 24 सितंबर तक बंद कर दिया गया है। स्कूल, कॉलेज से लेकर कोचिंग संस्थानों तक को नहीं खोलने का आदेश राज्य सरकार की ओर से जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि अगले पूरे सप्ताह ऑनलाइन कक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। इस बीच केरल में एक हजार अस्सी ऐसे लोगों की पहचान की गई है जो संक्रमितों के संपर्क में आए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावी राज्य छत्तीसगढ़ के दौरे पर गए हुए थे। वहां पर उनके स्वागत में प्रोटोकॉल के तहत राज्य के deputy CM T S Singh Deo भी मौजूद थे। इस दौरान छत्तीसगढ़ के deputy CM T S Singh Deo ने कहा था कि मैं यहां कहने से नहीं चूकना चाहूंगा कि हमारे राज्य के साथ कभी भी केंद्र सरकार ने भेदभाव नहीं किया। राज्य से हम लोगों ने अगर काम किया और मांग तो बतौर एक साथ ही केंद्र सरकार की ओर से कभी हाथ तंग नहीं रहे और मेरा विश्वास है कि आने वाले समय में इस देश को, इस प्रदेश को मिलकर अपनी संघीय ढांचे की व्यवस्था में निरंतर हम आगे बढ़ाते रहेंगे। पैंसठ देशों में व्याप्त पृथ्वी की तेरह फीसद सतह पर अगस्त महीने के दौरान रिकॉर्ड अधिकतम तापमान महसूस किया गया, जबकि बाकी देशों में भी वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ अस्सी के औसत के मुकाबले अगस्त दो हज़ार तेईस में काफी अधिक तापमान दर्ज किया गया। अमेरिका स्थित एक स्वतंत्र गैर लाभकारी संगठन द्वारा किए गए एक नए विश्लेषण में आधारित रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दो हज़ार तेईस में एक सौ चौहत्तर साल के जलवायु रिकॉर्ड में पृथ्वी पर सबसे गर्म अगस्त महीना महसूस किया गया। सत्रह सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एशिया के सबसे बड़े इस कन्वेंशन एंड एक्सपो सेंटर और द्वारका में नए मेट्रो स्टेशन का उद्घाटन करेंगे। यशोभूमि से नामित किया गया international convention and expo centre Bharat Mandapam में से भी बड़ा है। बता दें कि भारत को बिजनेस डेस्टिनेशन के रूप में प्रदर्शित करने के मकसद से लगभग एक सौ तेईस एकड़ में बने मीटिंग, इंसेंटिव कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन पर कुल सत्ताईस सौ करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। दूसरी ओर द्वारका कन्वेंशन सेंटर दो सौ इक्कीस एकड़ से ज्यादा के क्षेत्र में बना हुआ है। लागत भी पच्चीस हजार सात सौ तीन करोड़ रुपए अनुमानित है, जो भारत मंडपम के बजट से लगभग दस गुना ज्यादा है।
यदि आपके फ़ोन में इमरजेंसी अलर्ट की सेटिंग ऑन नहीं है तो आप इसे मैनुअल ऑन कर सकते हैं। यदि आप आईफोन यूजर्स हैं तो आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाकर नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है और गवर्नमेंट अलर्ट को ऑन करना है। वहीं एंड्रॉयड फ़ोन में भी सेटिंग ऑन या ऑफ किया जा सकता है। इसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है और फिर सेफ्टी एंड इमरजेंसी पर क्लिक करना है। अब यहाँ से इमरजेंसी एसओएस अलर्ट्स वाले टॉगल को ऑन कर दे। इस वक्त बिहार के गया जिले से बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री 29 सितंबर से 5 अक्टूबर तक गया जिले में कथा और दिव्य दरबार का आयोजन करने वाले थे, लेकिन गया जिला प्रशासन ने कार्यक्रम कराने की अनुमति नहीं दी है। बता दें कि बागेश्वर बाबा के नाम से जाने जाने वाले पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री उनतीस सितंबर से पाँच अक्टूबर तक सात दिनों के लिए गया में श्रीमद भागवत कथा करने वाले थे। इस दौरान दो दिवसीय दिव्य दरबार भी लगने वाला था, जिसकी तैयारी भी शुरू हो गई थी। सिनेमाघरों में शाहरुख खान की जवान छाई हुई है। वहीं अब एक्टर की तीसरी बड़ी फिल्म को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जवान के बाद अब शाहरुख खान की डंकी को लेकर भी फैंस के बीच एक्साइटमेंट देखने को मिल रहा। हाल ही में डंकी की रिलीज डेट भी अनाउंस कर दी गई है। बता दें कि जवान के आते ही कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि अब डंकी पोस्टपोन होने वाली है। ऐसी रूमर्स थी कि शाहरुख खान और राजकुमार हिरानी की डंकी बनकर रिलीज के लिए तैयार है। बिहार विधानसभा में assistant junior clerk, data entry operator और ऑफिस असिस्टेंट के 204 पदों के लिए बहाली निकलने वाली है। इसके लिए जल्द ही विधानसभा सचिवालय की तरफ से अधिसूचना जारी किया जाएगा। मालूम हो कि इन पदों के सृजन को लेकर मंजूरी दे दी गई है। बहाली का निर्णय विधानसभा के संचालन और बढ़ते कार्यों को देखते हुए किए जाने का निर्णय लिया गया है। जिन पदों के लिए मंजूरी दी गई है उसमें एसओ के चार पद, असिस्टेंट के बीस पद, जूनियर क्लर्क के बीस पद, डाटा एंट्री ऑपरेटर के चालीस पद, ऑफिस असिस्टेंट का चालीस पद और सुरक्षा गार्ड के अस्सी नए पद शामिल हैं। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा है कि आज के दौर में गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर दोनों पर कई एप्लीकेशन हैं जिनका उपयोग भारतीयों द्वारा किया जाता है। हम सभी एप्लीकेशन को ट्रैक कर रहे हैं, खासकर जो लोन एप्लीकेशन है। हमने गूगल और एप्पल दोनों को एक सलाह जारी की है कि वे असुरक्षित एप्लीकेशन या अवैध एप्लीकेशन को ऑनबोर्ड न करें। सभी डिजिटल नागरिकों के लिए इंटरनेट को सुरक्षित और विश्वसनीय बनाए रखना हमारी सरकार का उद्देश्य और मिशन है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की तरफ से पारित किए गए आदेश का पालन करते हुए सरकारी स्कूल के बच्चों पर बड़ा एक्शन लिया गया है। शिक्षा विभाग के एसीएस के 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 पाठक के आदेश पर एक लाख छात्रों का नामांकन रद्द कर दिया गया है। सरकारी स्कूलों में पढ़ाई के लिए नहीं आने वाले छात्रों का नामांकन रद्द किया गया है। जिले से जो रिपोर्ट प्राप्त हुई है उसके अनुसार सबसे ज्यादा पश्चिम चंपारण और अररिया जिले में नाम काटे गए हैं। इन जिलों में करीब दस दस हजार बच्चों का नाम काटा गया है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अब बिल्कुल स्वस्थ नजर आ रहे हैं। यही वजह है कि हर रोज देर शाम लालू पटना की सड़कों पर नजर आते हैं। इस दौरान लालू यादव अपने काफी करीबी मित्र शिवानंद तिवारी के साथ एक बार फिर पटना के डाकबंगला चौराहा और इनकम टैक्स इलाके में घूमते नजर आए और वहां का नजारा देखा। वहां मौजूद लोगों ने भी उनकी तस्वीर ली। लालू यादव के साथ पूर्व सांसद जयप्रकाश यादव और उनके दोस्त शिवानंद तिवारी भी मौजूद थे। हालांकि इस दौरान लालू यादव अपनी गाड़ी से बाहर नहीं निकले।
छत्तीसगढ़ में महिलाओं तथा बच्चों के पोषण एवं टीकाकरण हेतु प्रदेश भर में संचालित छियालीस हजार से ज्यादा आंगनबाड़ी केंद्रों में कार्य करने वाली आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को मनोदय वृद्धि के बाद एक और बड़ी सौगात मिली है। प्रदेश सरकार द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ वर्ष से बढ़ाकर पैंसठ वर्ष कर दिया गया है। इसके अलावा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के खाली पदों पर आंगनबाड़ी सहायिकाओं से पदपूर्ति के पच्चीस प्रतिशत को बढ़ाकर पचास प्रतिशत कर दिया गया है। साथ ही भर्ती के लिए आवश्यक दस वर्ष के अनुभव को कम करने के साथ पाँच वर्ष कर दिया गया है। योग गुरु बाबा रामदेव 15 सितंबर को उत्तर प्रदेश के वाराणसी में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे थे। इस दौरान सनातन धर्म को लेकर विवादित बयानों पर बाबा रामदेव ने कहा, सनातन धर्म को गाली देने वालों को 2024 में मोक्ष मिल जाएगा। बाबा रामदेव ने कहा कि जो जो लोग सनातन धर्म पर हमला कर रहे हैं उन सबको 2024 में मोक्ष मिलने वाला है। बाबा रामदेव ने कहा कि सनातन धर्म का मर्म काशी में है। काशी एक शाश्वत शहर है और यह अवकाश, स्वास्थ्य, पर्यटन, धार्मिक और आध्यात्मिक पर्यटन के लिए दुनिया के आकर्षण का केंद्र बन गया है। सीबीएसई बोर्ड ने दसवीं बारहवीं कक्षा के लिए एलओसी सबमिट करने की लास्ट डेट आगे बढ़ा दी गई है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से जारी सूचना के अनुसार कक्षा 10-12 के लिए एलओसी भरने की तारीख अब 28 सितंबर 2023 कर दी गई है। वहीं लेट फीस के साथ स्कूलों को यह सूची भरकर जमा करने का मौका उनतीस अक्टूबर 2023 से लेकर 5 अक्टूबर 2023 तक दिया जाएगा। अगर स्कूल हेड इस संबंध में ऑफिशियल सूचना चेक करना चाहते हैं तो वे सीबीएसई की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot C B S E dot G O V dot in slash पर जाकर चेक कर सकते हैं। बैंकों में पड़ी अनक्लेम्ड मनी का निपटारा करने के लिए खाताधारी या उनके नॉमिनी को खोजने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने 100 डेज 100 पे कैंपेन शुरू किए हैं। ऐसे में रिजर्व बैंक के निर्देश के बाद बिहार में बैंकों ने 317 अनक्लेम्ड खाताधारी या उनके नॉमिनी को खोज निकाला है और उन्हें करीब 10 करोड़ का भुगतान भी किए गए हैं। बिहार में वैसे अनक्लेम्ड खाताधारक जिनके खातों में बड़ी राशि पड़ी हुई है, उसमें बिहार सरकार का नाम पहला है। राज्य सरकार के सैंतालीस बैंक खातों में करीब बत्तीस करोड़ अनक्लेम्ड मनी के रूप में वर्षों से पड़ा हुआ है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, मोहम्मद शकील हुसैन, बाबूलाल मरांडी, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने सिनेमा घर में अंतिम फिल्म कौन सी देखी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।